अलाटोपी के आउसत चाल या माद्य चाल अभी अपने कहा था के आउसत चाल पहली बात तो कब ग्याद करनी है जब किसी वस्तु की चाल असमान चाल जब भी किसी वस्तु की चाल असमान चाल है उस इस तदी ममेशा उसत चाल ग्याद करनी पड़ेगी तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि किसी गतिसील वस्तु के द्वारा एकाई समय में तहकी कही दूरी जो उसत है उससे कहेंगे औसत चाल क्या कहेंगे कि किसी गतिसील वस्तु द्वारा इकाई समय में ते कि गई औसत दूरी ओ औसत चाल कहते हैं किसी वस्तु के दारा इकाई समय में ते औसत दूरी ओसत चाल कहलाती हैं यदि कोई वस्तु है वो टी वन समय में एक्शन दूरी ते गए और टी टू समय में एक्स तूरी ते गए तो इसके उस्त चाल के से याद की जाती है तो उस्त चाल का जो फॉर्मूला होता अपने पास वो होता है अपने पास V बार बार कमल होता है उस्त या माध्य V बार is equal to delta x upon delta t यहाँ पर अभी delta के लफड़ा है delta t के के लफड़ा है अपर मैं आपको बताता हूँ माना कोई वस्तू t1 समय में x1 दूरी तै करे second कोई वस्तू t2 समय में x2 दूरी तै करे तो उनकी ओस्त चाल वो हो जाएगी V बार is equal to x2 minus x1 upon t2 minus t1 इस पर्मुले को याद अपना बहुत बार ओस्त चाल पूछी जाती है और ओस्त चाल पूछने पर हम कैसे गयाद करेंगे यह हमारे सामने एक व्यवस्ता है ठीक है अब यह तो सिंपल अपने पास डाटा दिया होगा उस डाटा की साहता से हमें औस चाल गयाद करनी है तो यह हमारे साथ यह लेकिन यदि आपके सामने कोई ग्राफ दिया हुआ है लेखा चुतर दिया हुआ है लेखा चुतर की सायता से आप औस चाल कैसे ग्याद करोगे हम वो भी यहाँ पर देखेंगे लेखा चुतर की सायता से औस चाल ग्याद करनी यहाँ पर तो हमारे पास कुछ लाता है इस डाटा को पर लिख देते हैं यहाँ पर पहले समय समय यहाँ पर हमारे पास सेकंड में और यह दूरी हमारे पास है मीटर में तो समय वही समान समय तरह लेंगे 0 second, 1 second, 2 second, 3 second, 4 second and 5 second और इस समान समय इंतराल में कितनी दूरी तेगी की है मालिजी 0 है, ये 3 है, ये 8 है, ये 10 से के नेगा मतलब है कि अलग अलग समय इंतराल, समान समय इंतराल में जो तेगी की दूरी है, वो अपन कहा लेकी जा रहे है या पर, कोई भी अपनी इच्छा से अनुसार आप बना सकते हो, या जो अपने को दिया हुआ है, को अपन बना सकते हैं, ठीक है, अब आपको कहा जाए, कि 0 से 2 से के मद्दिय, क्या, 0 से 2 से के मद्दिय औस चाल कितनी है, वो ग्याद करो, आपको ये कहा जाए अपने पास, 0 0 second से 2 second के मत्य औस चाल तो वी औस चाल की जिकाल टू आट माइनस 0 दो माइनस 0 बराबर 4 मीटर पर सेकेंड कि यह महरे पार औस चाल आती है यहां पर हम लिख सकते हैं यहां पर आपको कहा जाए 4 second से 2 second के मत्य औस चाल 4 second से 2 second के मत्य औस चाल वी बार इस इकाल टू तो यहां हो जाएगा आपने पास 17 माइनस 8 अपॉन 4 माइनस 2 17 में से 8 गया तो पीछ से हमारे पास बचेगा 14 17 से 8 का ले लो या 3 का ले ले लिते हैं चलो यहां पर ताकि गन आसान होगी 4 second से 1 second के मत्य के औस चाल तो 17 माइनस यह 3 हो जाएगा और यह 4 माइनस 1 हो जाएगा 17 में से 3 गया तो 17 में से 3 जाने पर हमारे पास बचेगा 14 और 14 बटा 3 14 में 3 का भाग देंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वह आएगा 4.67 मीटर पर सेकंड तो आप एक बाद ही समझ गए होंगे के हमें और साल के से गयात करने यह दाटा से अब अपन पढ़ेंगे कि लेखा चितर दिया गया उस लेखा चितर की सायता से अपना उसे चाल के से ग्यात करेंगे तो लेखा चितर अपन बनाते हैं यहाँ पर यहाँ पर आपको लेना है समय क्योंकि सेकंड में है यहाँ पर आपको लेनी दूरी जो कि मीटर में है यहाँ पर समय अपने पास एक सक्ष भी लेना है जिरू एक दो तीन चार और पांच और दूरी अपने लेनी है यहाँ पर तो दूरी अपने ले लेंगे यहाँ से कुछ भी ले लेंगे अपने पास यहाँ से यह ठीक है? अब माली जी अपने पास एक समय है यह है T1 जो कि कितना दिया हूँ तू सेकेंड दिया हूँ यह iedereen अपने च़्ण जाएगा कोई दिक्कत वाडी बात नहीं है कि अपने पार डाटा ही नहीं अपने पास. डाटा खुछ भी हो सकता है, अपन कॉम्बन ग्राफ बनाते हैं यहां पर समय जो कि सेकंड है यहां आप ले लो T1 यह T2 T3 T4 यह T5 और यहां पर अपने पास X1 यह X2 X3 X4 X5 ऐसा कोई अपने पास ग्राफ दिया गया है ठीक है और जो डाटा है इनको मिलाकर हमारे पास एक यह T2 मेड़ा करवा गया मैंने आपको पहली कहा था कि और चाल कब ग्याज की जाती है जब चाल आपके पास क्या हो और समान चाल के लिए ग्राफ कैसा आता है टेडा मेड़ा आता है तो आपको जो और चाल ग्याद करनी है वो T2 यह और T4 की मद्दि ग्याद करनी है यहां पर ठीक है यहां पर आपको ग्याद करनी है अब इसको थोड़ा सा अपन और और वेवस्तित कर लेते हैं यहां पर ह हम यहां पर यह कह देते हैं, यह लटा आपके पास x2 है, और यह x4 है अपने पास, और यह दूर ही अपने पास, यह अपने पास आया हुआ है, ठीक है? यहां पर, अब जिन दो पॉइंट के बीच में, आपको उसर चानल क्याद करनी है, अब जिन दो पॉइंट को आप मिला दो, यह, फिर आप समय अक्स के समानतारी के रेखा कीजिए, यह, और यह एंगल है, ठीटा, यह ठीटा एंगल ग्याद कीजिए, तो हमें ग्याद क्या है, हमें यह ग्याद है, यहां से यहां तक यह कितना x4 है, और यह, यहां से यहां तक इतना x2 है, x4 में से x2 गया, तीट से बज़ गया हमारे पास x4 माइनस x1, यह कितना बज़ गया हमारे पास t4 माइनस t2, यह, यह, अब इस तरिबूज के अंदर, आप निकाल यह 10 ठीटा, 10 ठीटा, 10 ठीटा क्या जाएगा, लाल अपॉन कक्का से, लाल अपॉन कक्का से, लंब बटा आधार, ठीटा के सामने बज़ गया में साथ लंब होती है, लंब कितना अपने पास, x4 माइनस x1, अपॉन, अपॉन, अधार कितना है, अधार अपने पास से, t4 माइनस, x2 ना, आसद्चाल इस इकल टू 10 थीटा is इकल टू X4 मैनस X2 आप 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 टी 4 मैनस T2 इसका हम लबी एक कि दूरी समय अक्स का जो ग्राफ होता है उस ग्राफ की जो ढाल है उस ढाल ही आसद्चाल कहलाती है यह बात ध्यानकना में सा तो ग्राफ की साहता से कैसे और शेट चाल ग्यात की जाती है उसको अपर ने यहापर बनाया सिंप्ल आपके बाद डाटा होगा उस डाटा को आप गराम पर फ्लोट कीजिए जिन दो पॉइंट के बीच की आपको और शेट चाल क्यात करने है उन दो पॉइंट को आपस मिला दीजिए ठीक है बिलाने के बाद आप समय अक्स समंतर रीक हो किजिए तिर्भूज आप टेंटीटा ग्यात कीजिए जो 10 चीटा होगी वह होगी धाल और वही धाल उसकी क्या क्या राएगी औस चाल यहाँ पर में लिख सदेता हूँ यहाँ पर दूरी समय अक्स की धाल होसत चाल कहलाती है ठीक है इस चीज का यहाँ पर धान रखना चलो अगला टोपिक और लास्ट इस बार एक बात धानगना चीजों को दो बार तीन बार पड़ो फिजिक से थोड़ी सी टेरी बेडी होती है क्योंकि बचों को बेसिक नॉलिज नहीं हो पाता है तो जितना हो सकी चीजों को पड़ो रिवाइस करो और लिख लिख कर प्रैक्टिस कीजिए ठीक है लास्ट टोपिक अपने पास है ताक्षनिक चाल इस्टेटेनियस स्पीड ताक्षनिक का मतलब क्या है किसी च्छन विशेश पर किसी गतिशी नवस्तू की च्छन विशेश जो चाल होती है उसको बोलते है ताक्षनिक चाल जैसे आप गाड़ी लेके जा रहे हैं और आपके दिमाब अचनक आए कि पांचवे सेकेंड पर वस्तू की चाल क्या है दसवे सेकेंड पर वस्तू की चाल क्या है या बारवे सेकेंड पर वस्तू की चाल क्या है हम यह नही पास है ताक्षनिक चाल हम गाड़ी चलाते हैं गाड़ी में या मुर्साइकल के आगे स्पीडो मिटर लगा होता है और वो स्पीडो मिटर हमें क्या होता है गाड़ी की स्पीड बताता है और वो स्पीड कौन से होती है वो ताक्षनिक चाल होती है क्यों क्यों कि आप जाए कि ताक्षिनिक चाल कैसे ग्याद की जाती है तो आपके पास option हो सकता है या उतर आना चाहिए या गाड़ी का speedometer है वो कौन सी चाल बताता है तो आपको दिमाग में होना चाहिए कि ताक्षिनिक चाल को वो बताता है ठीक है तो परिवासा किसी गतिशील वस्तु की छण विशेश पर चाल को मा किसी गतिशील वस्तु की छण विशेश पर चाल कहलाती है और इसका जो फॉर्मुला होता है विए ताक्षिनिक बराबर दी-एक्स-बाई-डी-टी मालब आपके पास जो विस्ता पर जो आपके पास जो किसी वस्तु की पोजिशन है उसका ठीक है इस पर में आउगलन कीजिए डी-एक्स-बाई-डी-टी तो यह किसी वस्तु की ताक्षिनिक चाल होती है